हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा microeconomics का एक और टॉपिक, बल्कि microeconomics में one of the important topic जिसका नाम है Ricardian Theory Of Rent. इसका दूसरा नाम classical theory of rent भी है, क्योंकि ये क्लासिकल इकोनॉमिस्ट जो रिकार्डो जो थे वो क्लासिकल इकोनॉमिस्ट भी थे, उन्होंने ये दी है। और ये लॉन्ग क्वेश्चन के लिए बहुत ज़्यादा डेडली है क्योंकि ये पेपर में आती आती है और जिस तरीके से मैंने किया अगर आप उस तरीके से करेंगे तो शायद ही आपके टीचर कोई नंबर काटे। ठीक है, अकॉर्डिंग टू रिकार्डो ये थ्योरी क्या कहती है, चलिए शुरू करते हैं विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम, क्योंकि ये लॉन्ग क्वेश्चन है, इसमें थोड़ा लंबी वीडियो बन जाएगी। According to Ricardo, rent is that portion of produce of the earth which is paid to landlord for the use of original and indestructible powers of the soil. तो रिकार्डो कहते हैं Rent आपके प्रोड्यूस का वो हिस्सा है, आपकी प्रोडक्शन का वो हिस्सा है जो कि आप अर्थ के यूज़ के लिए, ज़मीन के यूज़ के लिए देते हो, और ज़मीन की जो पावर्स हैं देते किसको, लैंडलॉर्ड को, और जो ज़मीन की पावर्स हैं वो ओरिजिनल हैं और इनडिस्ट्रक्टिबल हैं। तो जब भी हम इसकी क्रिटिसिज्म करेंगे तो कहेंगे ओरिजिनल भी नहीं होती और इनडिस्ट्रक्टिबल भी नहीं होती, पोल्यूशन से तो लैंड डिग्रेड होता जा रहा है ना। तो ओवरऑल कंक्लूड करें तो रिकार्डो ये कहते हैं कि Rent आपके प्रोड्यूस का वो हिस्सा है जो आप ज़मीन को इस्तेमाल करने के लिए लैंडलॉर्ड को देते हो, क्योंकि जो ज़मीन की पावर्स हैं वो ओरिजिनल भी हैं और इनडिस्ट्रक्टिबल भी हैं। तो इस थ्योरी में कुछ अजम्पशंस हैं, ये अजम्पशंस लेके चलेंगे तभी ये थ्योरी काम कर पाएगी। सबसे पहला difference in the fertility of land. Ricardo कहते थे कि जो फर्टिलिटी ऑफ लैंड है वो डिफरेंट है, हर एक ज़मीन की अपनी अपनी फर्टिलिटी है। Supply of land is fixed, supply of land fix रहती है, इसको बढ़ाया नहीं जा सकता। Land has only one use, that is cultivation. ज़मीन का सिर्फ एक ही काम है, कल्टीवेशन करना। ये भी क्रिटिसिज्म वाला पॉइंट है जो हमने क्रिटिसिज्म में लिखा हुआ है। परफेक्ट कॉम्पिटिशन होगा प्रोडक्ट मार्केट में। तो आप प्रोडक्ट परफेक्ट कॉम्पिटिशन क्या होता है वो मेरी मार्केट में जाके आप वीडियोस देख सकते हैं, पूरी की पूरी परफेक्ट कॉम्पिटिशन पे मैंने बनाई है। अगर यहीं पे मैंने बता दिया परफेक्ट कॉम्पिटिशन का डिटेल तो ये चैप्टर रह जाएगा। फिर लॉ ऑफ डिमिनिशिंग रिटर्न्स होगा। लॉ ऑफ डिमिनिशिंग रिटर्न्स होगा एग्रीकल्चर में कि जैसे जैसे आप ज़्यादा फैक्टर्स यूज़ करोगे टोटल प्रोडक्शन बढ़ेगी डिमिनिशिंग रेट से। There exist marginal और नो Rent लैंड। ये कहता है कि जो सबसे लो क्वालिटी का लैंड है उसको मार्जिनल लैंड कहते हैं, जो सबसे घटिया क्वालिटी का होता है, और उस पर कोई Rent ही नहीं होता। ये भी इसकी बिगेस्ट क्रिटिसिज्म है, मगर हमने इसकी थ्योरी तो करनी है ना भाई, तो ये अजम्पशन तो लिखनी पड़ेगी। Land is cultivated in order of its fertility. Land को हम ऑर्डर ऑफ फर्टिलिटी में मतलब काम करेंगे। फॉर एग्जांपल कल्टीवेट करेंगे, जो सबसे बढ़िया लैंड है उसको पहले कल्टीवेट करेंगे, वो सारा खत्म हो गया तो जो उससे लो क्वालिटी का लैंड है फिर उसकी तरफ शिफ्ट हो जाएंगे, फिर और लो की तरफ शिफ्ट हो जाएंगे। Fertility of land is original and indestructible. जो ज़मीन की फर्टिलिटी है ओरिजिनल भी होगी, इनडिस्ट्रक्टिबल भी होगी, इसकी भी क्रिटिसिज्म आगे करेंगे। <clears throat> <coughs> बोल बोल के गला बैठ गया। Demand for agriculture products increases with the increase in population. जैसे जैसे पॉपुलेशन बढ़ेगा एग्रीकल्चर गुड्स की डिमांड बढ़ती रहेगी। Cost of agriculture production depends on the amount of labour spent on it. Agriculture पे कितना खर्चा वगैरह आता है ये किस पे डिपेंड करता है कि कितनी लेबर एग्रीकल्चर पे लगती है। तो ये तो थी अजम्पशंस। अब हम हेडिंग बनाएंगे डिटर्मिनेशन ऑफ Rent, कि Rent को डिटर्मिन कैसे किया जाता है। दो सिचुएशंस है जिनमें Rent डिटर्मिन होती है। पहली situation rent in intensive extensive cultivation, second intensive आएगी। तो ये एक्सटेंसिव कल्टीवेशन होता क्या है, ध्यान से समझना। Extensive cultivation refers to the cultivation in which more land is used to increase production. ये एक ऐसी सिचुएशन है जिसमें अगर आपने प्रोडक्शन बढ़ानी है तो आपको क्वांटिटी ऑफ लैंड बढ़ाना पड़ेगा, क्वांटिटी ऑफ लैंड को बढ़ाना पड़ेगा। अगर आपने टोटल प्रोडक्शन बढ़ानी है, लैंड को बढ़ाना पड़ेगा, फैक्टर्स को नहीं बढ़ाना पड़ेगा। समझ गए बात? तो इसको मैंने टेबल एंड डायग्राम से एक्सप्लेन किया हुआ है। तो चलिए शुरू करते हैं, टेबल प्लस डायग्राम। तो सबसे पहले मान लो हमारे पास 4 ग्रेड्स ऑफ लैंड है, A B C D। ठीक है। ए ग्रेड सबसे अच्छा लैंड है, ठीक है, वो 10 क्वांटिटी क्विंटल जो भी यूनिट्स हैं ये बनाता है, मैं उसमें नहीं जाऊंगा ज़्यादा। बी ग्रेड जो है 8 यूनिट्स प्रोड्यूस करता है, C grade 6 units and D grade 4। तो सबसे जो लो क्वालिटी है यहाँ पे 4 की है, तो उसको मार्जिनल लैंड कहा गया है। अब जो cost of capital and labour है, जो खर्चा हुआ है इन सबको बनाने के लिए, वो तो 100 100 है, वो तो सब में सेम रहेगा। अब surplus over marginal land, marginal land कितना है 4, तो 4 से कितना सरप्लस है, 10 जो है वो 4 से 6 ज़्यादा है, जो सेकंड वाला है वो 4 से 4 ज़्यादा है। तो हमने क्या किया, जितनी भी इनकी प्रोडक्शन थी उसको 4 से माइनस कर लिया सबको, तो ये आ गई, तो जो भी ये आई वही Rent है। तो Rent ये क्या कहता है कि सरप्लस जो सबसे मार्जिनल लैंड है उसे कितना ज़्यादा सरप्लस आप बनाते हो वही Rent है। अगर इसको डायग्रामेटिक तरीके से एक्सप्लेन किया जाए तो ए ग्रेड ऑफ लैंड कितना माल बनाता है, ए ग्रेड ऑफ लैंड मैं यहाँ से बताता हूँ। ए ग्रेड ऑफ लैंड जो है वो 10 माल बना रहा है, ठीक है। ये सीधी लाइनें जो हैं ये मैं स्केल तो है नहीं, फिर भी कोशिश कर रहा हूँ। बी ग्रेड ऑफ लैंड कितना जो है, बी कितना बनाता है, 8, तो 8 को मैं ले जाता हूँ मान लो यहाँ तक, ठीक है। सी कितना बनाता है माल, 6, तो सी वाली ले जाता हूँ 6 तक, ठीक है। डी कितना बनाता है, 4, तो ये मैं ले जाता हूँ 4 यहाँ तक। तो अब मैं इन जो लाइंस हैं इनको थोड़ा सा सीधा कर देता हूँ। तो अगर देखा जाए तो ए ने बनाया 10 आउटपुट, बी ने बनाया 8, सी ने बनाया 6 और डी ने बनाया 4। अब ध्यान से देखना, ध्यान से समझना इस बात को। मैं यहाँ थोड़ा कलर चेंज कर लेता हूँ, थोड़ा मज़ा आएगा। डी ग्रेड कितना माल बनाता है, 4, तो डी ग्रेड बनाता है 4। 4 के ऊपर जितना भी सरप्लस प्रोड्यूस हो रहा है ये Rent है ए के लिए, ठीक है। अब बी कितना माल बनाता है? 8, मिनिमम 4 तो बनता ही है। अब 4 के ऊपर जो भी, मतलब ये जो 4 के ऊपर जितनी भी excess production B grade of land ने की है वो उसका Rent है, और सी वाले का Rent इस हिसाब से ये वाला हो गया, और डी पे कोई Rent ही नहीं आया क्योंकि ये तो मार्जिनल लैंड है, ये Rent फ्री है। तो ये जो शेडेड पोर्शन है ये आपको Rent दिखा रहा है, ठीक है। अब इसको डिफरेंट तरीके से भी एक्सप्लेन कर सकते हैं। मैंने इस तरफ लिखा हुआ है मार्केट, मार्केट में जो भी डिमांड एंड सप्लाई है इसके हिसाब से इक्विलिब्रियम जो है वो डिटर्मिन हो रहा है। ये इक्विलिब्रियम प्राइस हो गया, ये ए ग्रेड ऑफ लैंड मैंने यहाँ बताया, फिर बी ग्रेड बनाया, फिर डी ग्रेड बनाया, सी नहीं बनाया, सी भी आप बना सकते हो बीच में। तो अब मैं क्या करूँगा, मैं इसमें थोड़ी कॉस्ट कर्व बना के आपको थोड़ा दिखाने की कोशिश करूँगा कि जैसे फॉर एग्जांपल ये बन गई MC curve, ठीक है। मैं यहाँ लिख देता हूँ ये है MC curve. Late इसकी MC curve है ए ग्रेड लैंड की, इसको ए दे देता हूँ, ठीक है। इसकी भी MC curve बना देता हूँ और इसकी भी MC curve बना देता हूँ, ठीक है, एक ही बार। तो इन पे नाम दे देता हूँ MC curve of B grade land, MC curve of D grade of land, ठीक है। इनका भी इक्विलिब्रियम यहाँ पे आ गया। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ इक्विलिब्रियम ऑफ ए, यहाँ लिख लेता हूँ इक्विलिब्रियम ऑफ बी, यहाँ लिख देता हूँ इक्विलिब्रियम ऑफ डी, ठीक है। अब ये तो इक्विलिब्रियम क्वांटिटी होगी, ठीक है, ये इक्विलिब्रियम क्वांटिटी होगी नीचे जो मिलाते हैं, ठीक है। तो यहाँ लिख देता हूँ Q quantity for A, quantity for B, quantity for D। मेरा पेज लंबा नहीं है, नहीं तो मैं डी भी ऐड कर देता, सी भी ऐड कर देता, सॉरी। अब मैं क्या करता हूँ, अब मैं दिखाऊंगा कि जो ए ग्रेड ऑफ लैंड है उसको सुपर नॉर्मल प्रॉफिट हो रहा है। तो ए ग्रेड ऑफ लैंड जैसे ही इसको टच करेगा, आपको ये तो पता ही होगा कि सुपर नॉर्मल प्रॉफिट कैसे बनाते हैं, जैसे इसको टच करेगा वो लोएस्ट होगा, उसके बाद ये बढ़ जाएगा। इसको भी प्रॉफिट हो रहा है, मगर जैसे ही इसको टच करेगा इसका प्रॉफिट जो है वो कम है, ठीक है। और जो डी ग्रेड ऑफ लैंड है वो तो नॉर्मल प्रॉफिट ही कमा रहा है, समझ गए बात। तो अगर आपको सुपर नॉर्मल प्रॉफिट वगैरह नहीं बनाने आते, मैं आपको बता रहा हूँ, तो आपको मार्केट के चैप्टर में जाना पड़ेगा और वो समझने पड़ेंगे। मैंने सारा कुछ बनाया हुआ है। तो ये एवरेज कॉस्ट ऑफ बी आ गई, ये एवरेज कॉस्ट ऑफ डी आ गई। तो दिखाया क्या हुआ है यहाँ पे, ये दिखाने की कोशिश की है कि इक्विलिब्रियम के सामने अगर हम चलें, ये पॉइंट ए हो गया, तो अगर मैं इसको सीधी लाइन खींच दूँ तो ये वाला जो शेडेड पोर्शन है ये सुपर नॉर्मल प्रॉफिट है। तो ए जो ग्रेड ऑफ लैंड है उसको बहुत ज़्यादा प्रॉफिट हो रहा है। अगर बी के सामने देखें इक्विलिब्रियम को, इसको मिलाएं तो इसका जो प्रॉफिट हो रहा है ये भी प्रॉफिट हो रहा है, मगर ए से तो कम हो रहा है क्योंकि ए ज़्यादा प्रोडक्टिव है। और डी ग्रेड ऑफ लैंड पे कोई सुपर नॉर्मल प्रॉफिट नहीं हो रहा, इस पे तो बस वही खर्चा ही चल रहा है, नॉर्मल प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ उन्होंने बताई है कि जो लैंड ज़्यादा प्रोडक्टिव होगा उस पर ज़्यादा प्रॉफिट, जो लैंड कम प्रोडक्टिव होगा उस पर कम प्रॉफिट। अगर आपको ये सुपर नॉर्मल प्रॉफिट वगैरह के कंसेप्ट नहीं आते तो आपको मार्केट का चैप्टर देखना पड़ेगा, वो मैंने इस प्लेलिस्ट में ऊपर वाली साइड, मतलब थोड़ा ऊपर जाके देखोगे तो दिया हुआ है।
चलो आगे चलते हैं। नेक्स्ट आता है rent is equals to average revenue minus average cost. ये कहते हैं जितना भी आपने रेवेन्यू कमाया माइनस जो भी आपका खर्चा है वो Rent है। तो एवरेज रेवेन्यू को हम प्राइस भी तो कह सकते हैं ना, प्राइस माइनस एवरेज कॉस्ट वही Rent है। समझ गए बात। तो इस पर अगर हम देखें तो Rent कौन सा है, ये जो मैंने शेडेड पोर्शन किया है ना, ये जो शेड किया है ना पोर्शन, ये वाला, ये Rent है। इस पे Rent शेडेड पोर्शन कम हो गया, इस पे नो Rent हो गया, क्योंकि ये तो नो प्रॉफिट नो लॉस पे ही चल रहा है। समझ गई बात। तो ये था एक्सटेंसिव कल्टिवेशन। अब चलते हैं rent in intensive cultivation. Intensive cultivation में क्या होता है, it refers to that cultivation wherein to increase production more and more units of labour and capital are employed on a given piece of land. ये कहता है कि जो लैंड है उसकी क्वांटिटी कांस्टेंट रहेगी, लेबर को एंड कैपिटल को बढ़ाना पड़ेगा, उसी से प्रोडक्शन बढ़ेगी। मैं दोबारा रिपीट करता हूँ कि अगर टोटल प्रोडक्शन बढ़ानी है तो लैंड की क्वांटिटी कांस्टेंट रख के लेबर और कैपिटल को बढ़ाना पड़ेगा, ठीक है। Under intensive cultivation additional units of labour and capital lead to increase in production at diminishing rate. ये कहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लेबर कैपिटल लगा तो लोगे मगर टोटल प्रोडक्शन बढ़ेगी मगर डिमिनिशिंग रेट से, क्योंकि हमने एजम्पशन ली है ना लॉ ऑफ डिमिनिशिंग रिटर्न्स आएंगे। तो अब अगर मैं इसमें यही वाला मैं डायग्राम बनाऊं जो मैंने पीछे बनाया था, इसका टेबल नहीं है, तो अगर मैं पीछे जो बनाया था मैंने डायग्राम वैसे ही बनाऊँ। फर्स्ट ये क्या हो गया, रुको 2 मिनट, मैं इसको बैक करता हूँ, ठीक है, और कलर चेंज करता हूँ। अगर मैं फर्स्ट यूनिट ऑफ लेबर जो है लेबर एंड कैपिटल उसको इस्तेमाल कर रहा हूँ तो आउटपुट बन रही है 8, सेकंड वाला इस्तेमाल कर रहा हूँ तो लाइक 6 बन रही है, ठीक है, और थर्ड वाला इस्तेमाल कर रहा हूँ तो लाइक 4 बन रही है, ठीक है, और फोर्थ वाला करता हूँ को तो मान लेता हूँ कि 2 ही बन रही है, ठीक है, 2 क्वांटिटी हो रही है। तो यहाँ से अगर आप प्रॉपर ये मिला लो तो ये वाले डायग्राम होते हैं। मैं इसको बता देता हूँ कि हमने first unit of labour and capital लगाया तो टोटल प्रोडक्शन कितनी हो रही है 8, ठीक है। सेकंड वाला लगाया तो टोटल प्रोडक्शन हो रही थी 6, थर्ड वाला लगाया तो टोटल प्रोडक्शन हो रही है 4, फोर्थ वाला लगाया तो टोटल प्रोडक्शन हो रही है 2। तो अगर हम इसमें डिमिनिशिंग रिटर्न्स लेके चलें तो सबसे जो लास्ट वाला है वो कितना माल बना रहा है 2, ये 2 बना रहा है ना, तो 2 के ऊपर जो भी सरप्लस है ये Rent है। यही तो है ना कि सरप्लस ओवर मार्जिनल प्रोडक्शन, मतलब जो भी मार्जिनल जो आउटपुट है या मार्जिनल जो लेबर एंड कैपिटल के यूनिट्स हैं उससे ऊपर जो भी आप एक्सेसिव बनाते हो वो Rent है। अब अगर बी ग्रेड ऑफ देखें तो सबसे जो मार्जिनल वाला है वो तो फोर्थ यूनिट है, वो 2 बना रहा है, उसके ऊपर जो भी बचा वो Rent. अब थर्ड में देखें तो ये तो मिनिमम तो 2 है, 2 के ऊपर जो भी बचा वो Rent, तो ये क्या आ जाएगा आपका Rent. तो Rent क्या होता है, सरप्लस ओवर मार्जिनल, ठीक है, मार्जिनल वहाँ पे क्या था लैंड, यहाँ पे क्या है मार्जिनल लेबर एंड कैपिटल, ठीक है। I hope ये एक्सटेंसिव कल्टीवेशन आपको, इंटेंसिव कल्टीवेशन आपको समझ आ रहा होगा। अब इसका एक डायग्राम भी है, ध्यान से समझना डायग्राम।
डायग्राम कैसे बनाया है वो मैं थोड़ा आपको रफ बता देता हूँ। मैंने क्या बनाया, एक्स एक्सिस वाई एक्सिस मैंने पहले से बना के रख दिया ताकि टाइम वेस्ट ना हो। ये वेज वाली कर्व होगी। फिर मैंने क्या किया, यहाँ से एक मार्जिनल रेवेन्यू प्रोडक्टिविटी बना दी, ठीक है, और एवरेज रेवेन्यू प्रोडक्टिविटी यहाँ टेंजेंट बना दी। तो अब मैं सीधा डायग्राम पे आ जाता हूँ। तो ये ई क्या है, E is the point of equilibrium, ठीक है। ये WW curve क्या होती है, ये जो कॉस्ट ऑफ लेबर एंड जो कैपिटल हम इस्तेमाल कर रहे हैं उसकी तनख्वाहें होगी। E is the point of equilibrium because at this point average revenue productivity और मार्जिनल रेवेन्यू प्रोडक्टिविटी बराबर है, ठीक है। इसको मैं हटा देता हूँ। ARP average revenue productivity and marginal revenue productivity बराबर है। अगर आपको नहीं पता ये क्या होती है, मैंने ऊपर इनके ऊपर अलग अलग वीडियोस बनाई हैं, आप प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो इस केस में क्या होगा, no rent will arise in this situation because cost and productivity are equal. जितनी कॉस्ट पड़ रही है उतनी प्रोडक्टिविटी है, वो मार्जिनल लैंड की तरह। तो इस केस में क्या होगा, Rent नहीं अराइज होगा। समझ गए बात। अब हम मान के चलते हैं कि if due to any reason, मान लो टेक्नोलॉजी अच्छी कर ली या कोई नई मशीन ले आया, कोई नया ट्रैक्टर ले आया, the marginal revenue productivity curve shift upward to MRP1। तो मैं क्या करता हूँ, मार्जिनल रेवेन्यू प्रोडक्टिविटी कर्व को ऊपर शिफ्ट कर देता हूँ, मान लो MRP1 पे। तो let marginal revenue productivity curve ये हो गई लेट, ठीक है। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ MRP1। तो MRP1 इसको कहाँ पे काट रही है, E1 point पे। तो ये जो E1 point है ये नया इक्विलिब्रियम का पॉइंट है, ठीक है। E1 point क्या है, एक नया इक्विलिब्रियम का पॉइंट है। इसको अगर मैं नीचे डॉटेड लाइन से जोड़ देता हूँ तो ये लाइन थोड़ी टेढ़ी हो गई है, तो ये लाइन ऐसे बन गई है, ये नई इक्विलिब्रियम क्वांटिटी है। अब ध्यान से देखना इसके अंदर क्या होगा, इसके अंदर जो आप टोटल आउटपुट बना रहे हो, इसको मैं नाम दे देता हूँ, मान लो A दे देता हूँ, इस पॉइंट को A दे देता हूँ, ठीक है। तो जो टोटल आउटपुट बन रही है वो है A O Q E and E1, ठीक है। मतलब ये सारी की सारी आउटपुट बन रही है, ये सारी की सारी आउटपुट, ठीक है। मैं गंद नहीं डाल रहा, मैं बैक कर रहा हूँ इसको। तो A मैं दोबारा लिख लेता हूँ, A O मतलब पॉइंट ऑफ ओरिजिन, और QE वो जो इक्विलिब्रियम पॉइंट है, और E1, ये सारा का सारा क्या है, टोटल आउटपुट। अब इसमें कॉस्टिंग कितनी पड़ी है, कॉस्टिंग ये है, ये जो तनख्वाहें दे रहे हैं ना, ये सारी की सारी, ये सारी की सारी कॉस्टिंग है, ठीक है, ये सारी की सारी कॉस्टिंग है, ठीक है। मैं इसको बैक कर देता हूँ ताकि ये मिट जाए। तो कॉस्टिंग कितनी पड़ी आपकी, ये पड़ी WOQE, इस पॉइंट को मैंने दिया है E1, ठीक है। कॉस्टिंग कितनी पड़ी, तो Rent कितना पड़ा आपको, Rent ये वाला पोर्शन जो बचा हुआ है, ये सारा का सारा, ये सारा का सारा Rent पड़ गया आपको, ठीक है। तो Rent क्या हो गया, मैं यहाँ लिख देता हूँ, Rent है A W E1, ठीक है, AWE1, ये सारा का सारा Rent है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आ रही होगी। थोड़ी लंबी हो गई है बट ये क्या करूँ, लॉन्ग क्वेश्चन है, इसको समझाने में भी टाइम लगता है, ठीक है। तो मैं हल्का सा आपके लिए शेड कर देता हूँ। ये जो पोर्शन है भाई ये Rent है सारा का सारा, ठीक है। अब आगे चलते हैं। अब नेक्स्ट आ जाता है क्रिटिसिज्म। इसकी क्रिटिसिज्म तो आसान होती है, बुराइयाँ ही करनी है। तो सबसे पहली बुराई, fertility of soil is neither original nor indestructible. ये पूरी की पूरी थ्योरी बेस्ड है कि जो आपकी जो Rent है ये ज़मीन से राइज होता है और वो जो ज़मीन की फर्टिलिटी है वो ओरिजिनल होती है और इनडिस्ट्रक्टिबल होती है। आपको पता है ओरिजिनल तो होती नहीं, फर्टिलाइजर छिड़क छिड़क के और कई काम कर करके उसकी फर्टिलिटी को मेंटेन किया जाता है। और ऊपर से कह रहा है इनडिस्ट्रक्टिबल भी है, मतलब डिस्ट्रक्ट भी नहीं हो सकती। तो पॉल्यूशन, लैंड पोल्यूशन तो हो ही रहा है ना, तो डिस्ट्रक्ट क्यों नहीं हो सकती? तो डिस्ट्रक्ट भी हो सकती है, बार बार उस पर उगाई जाओगे उगाई जाओगे उसकी फर्टिलिटी कम हो जाएगी। लैंड, एक और चीज़, fertile land might not be used for cultivation first of all. ये पूरी थ्योरी ये एज्यूम करके चलती है कि सबसे पहले जो इंसान है उसने फर्टाइल लैंड का इस्तेमाल किया। भाई इंसान को क्या सपना आ रहा है कि कौन सा लैंड ज़्यादा फर्टाइल है कौन सा कम? ज़रूरी तो नहीं ना ऐसे। तो ज़्यादा जो फर्टाइल लैंड है वो तो फॉरेस्ट है, फॉरेस्ट को काट के थोड़ा ना शुरू कर दिया था पहले। तो ऐसा ज़रूरी नहीं है कि हमेशा फर्टाइल लैंड पहले इस्तेमाल किया और उससे लो फर्टिलिटी पे, लो फर्टाइल लैंड पे गए, ऐसा ज़रूरी नहीं है। फिर आ जाता है मार्जिनल लैंड और नो Rent लैंड। इसने एज्यूम किया था कि ऐसा लैंड है जिसकी भाई कोई फर्टिलिटी नहीं है। ऐसा तो होता ही नहीं है कि कोई ऐसा लैंड है जो सबसे गया गुजरा है और उसका Rent ही नहीं होता। समझ की बात, इसकी भी क्रिटिसिज्म है। Rent is not due to fertility but due to scarcity. कुछ लोग ये कहते हैं कि Rent फर्टिलिटी के हिसाब से नहीं होता, Rent स्कार्सिटी या Rent ज़मीन की कमी है, इस वजह से Rent अराइज होता है। Rent is not included in the price of the product is also wrong. ये थ्योरी मान के चलती कि Rent जो है प्राइस ऑफ the product में इंक्लूड नहीं होता, ये भी गलत है। मॉडर्न थ्योरी तो ये मानती है कि भाई जितना आप मतलब अगर आपका Rent बढ़ गया तो आप प्राइजेस भी बढ़ा दोगे ताकि आपका खर्चा तो निकले ना, तो rent does enter into price. ये थ्योरी कहती है Rent प्राइस में एंटर ही नहीं होता, ठीक है। Rent is not paid for the use of land only. ये थ्योरी मानती है कि सिर्फ Rent ज़मीन के ऊपर है, भाई कार पे भी तो Rent हो सकता है, मैन मेड चीज़ों पे भी तो Rent हो सकता है, वो ये थ्योरी नहीं बताती। Difficulty in measuring the productivity of land before fixing the rent. अब फॉर एग्जाम्पल मैं किसी से ज़मीन Rent पे लेने गया तो मैं पहले माल उगाऊंगा, फिर देखूंगा कि उसके आसपास सबसे लो प्रोडक्टिविटी किसकी थी और मेरी प्रोडक्टिविटी कितनी है, उसका जो डिफरेंस है वो Rent दूंगा। ये सिस्टम होगा या मैं जिससे लैंड लेने गया Rent पे वो पहले ही Rent डिसाइड करेगा? तो ये थ्योरी तो उल्टी है, ये कहती है भाई जितना प्रोडक्शन हुआ उसके हिसाब से Rent डिसाइड करो, ऐसा थोड़ी ना होता है। तो difficulty in measuring the productivity, हमें पहले कैसे प्रोडक्टिविटी का पता लग जाएगा। Next, every land has some fertility. ये कहता है कि जो मार्जिनल लैंड है सबसे गया गुजरा उसकी कोई फर्टिलिटी नहीं है, मगर कुछ ना कुछ फर्टिलिटी तो हर एक लैंड की हो सकती है। Next, unrealistic assumption of perfect competition. ये थ्योरी एज्यूम करके चलती है कि परफेक्ट कंपटीशन होगा, जो कि आपको पता है कि नहीं होता आजकल के ज़माने में। Land has many alternative uses, ये एजम्पशन लिया था कि लैंड का सिर्फ एक ही काम है, कल्टीवेशन, ठीक है। वो भी बुराई कर दी कि लैंड के तो कई यूजेस होते हैं। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, चाहे लंबी है मगर यह ऐसा क्वेश्चन है कि आपको पास करा देगा, ठीक है। और जिस हिसाब से मैंने लिखा है इस हिसाब से लिखोगे, इसमें थोड़ा एड ऑन कर लोगे तो बहुत अच्छा रहेगा। नेक्स्ट वीडियो में मैं लेके आऊँगा Modern Theory Of Rent. अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो और आप चाहते हो कि आपके फ्रेंड्स भी पास पूस हो जाएं तो उनके साथ भी शेयर कर देना और सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना अगर आपको पसंद आई है तो। Take care, have a nice day.